हेलो फ्रेंड्स दिस इस पीके सर्मा एंड यू आर वाचिंग मी आवार यूटूब चैनल आयांस लर्नर एकेडमी फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा हीट ट्रीट्मेंट चैप्टर चल ला था और इसके अंतर का फ्रेंड्स हम लोग देख चुके थे एनलि ओने वीडियो को देख लेंड्स नार्म लाइजिंग जो वीडियो है इसका लिंक आपको आई कार्ट में मिल जाएगा वहाँ पे जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं जैसा कि आप लोग अ अ प्रोसेस आप हार्डेनिंग हार्डेनिंग की प्रक्रिया कैसे की जाती है तो फ्रेंड्स बीना देर की हुए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं हार्डेनिंग क्या है तो हार्डेनिंग का मतलब होता है हिंदी में कठोरी करण कठोरी करण क्या होता है यह धातू का वह गुण है जिसके कारण यह अपनी सतव का वियर यानि की घिसाव का विरोध वियर का विरोध और इसी के कारण दूसरी धातू को काटता है फार कटिंग जो हार्डनेस होती है घिसाओ का विरोध करती है और दूसरी धातू को काटने में प्रयूक्थ होती है hardness भूर के कारण ही धातु अपनी सतक पर घिसाओ का विरुद करती है और दूसरी धातु को क्या करती है? कट करती है friends, धातु के अंदर hardness hardness बढ़ाने की जो प्रक्रिया होती है बढ़ाने की प्रक्रिया hardening का लाती है hardening का लाती है friends, hardening क्या है? hardening एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके दुआरा धातु के अंदर hardness को या फिर कटोरता के गुण को बढ़ाया जाता है ठीक है friends तो देखते हैं hardening के क्या-क्या उद्देश होते हैं तो सबसे पहला उद्देश होता है hardening का धातु की hardness को बढ़ाना friends, यह hardness बढ़ाने से क्या फैदा होता है? धातु अपनी सतों के घिसाओ का विरोध करती है wear resistance क्या होता है? बढ़ जाता है hardness बढ़ाने से धातु का जो wear resistance है वो बढ़ जाता है दूसरा है धातु के अंदर cutting ability को बढ़ाना cutting cutting ability मतलब काटने के गूण को बढ़ाना इस गूण का प्रयोग कहा होता है? cutting tool बनाने में cutting tools में इस गूण का प्रयोग किया जाता है क्योंकि अगर धातु की cutting ability काम है और उसका अगर cutting tool बना दिया जाए तो क्या होगा? वो cutting की प्रक्रिया जादे सही से नहीं करेगा धातु बहुत जल्दी से क्या होगा? ब्लंट हो जाएगा फ्रेंड देखते हैं hardening की प्रक्रिया कैसे की जाती है? फ्रेंड प्रोसेस आप hardening, hardening की प्रक्रिया तो फ्रेंड देखिए hardening की जो प्रक्रिया है steel के अंदर जो carbon की प्रतिसत मात्रा होती है हम लोग में रूप से steel का यह देखेंगे इस्टील की जो कारबन की प्रतिसत मात्रा होती है उर उसी पे निर्भर करती है आपको यह देखिए हार्डेनिंग की रेंज दिखाई गई हार्डेनिंग करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे आपको बताया गया था कि उसमावचार के तीन चरण होते हैं हीटिंग, तो हीटिंग के दौरान क्या करेंगे जो हाइपो यूटेक्टाइड इस्टील होगी उसको उसके अपर क्रिटकल तापमान से तीस से पचास डिगरी सेंटिग्रेट उपर गरम करेंगे किसके लिए फ्रेंड्स हाइपो यूटेक्टाइड इस्टील के लिए कितना गरम करे करेंगे उसके अपर ग्रिट कलतापमान से 30 से 50 डिग्री सेंटिग्रेट ऊपर फ्रिंट्स अगर आपकी स्टील जो है हाइपर यूटेक्टाइड इस्टील है यानि कि उसमें कारवन की प्रतिसत मातरा 0.8% से जादे है तो उसी स्टील को उसके लोवर क्रिटकल टंपरेचर स से 30 से 50 डिग्री सेंटिग्रेट ऊपर गरम किया जाएगा ठीक है फ्रेंट क्या करेंगे एक बार और से देख लीजे हाइपो यूटेक्टाइड इस्टील है तो उसको उसके लोवर क्रिटकल यह जो है साथ सो तेज़ डिग्री जो होता है सबका लोवर क्रिटकल टंपरेचर होता है उसके 30 से 50 डिग्री सेंटिग्रेट ऊपर किया जाएगा और कुछ देर के लिए होल्ड किया जाएगा होल्ड आप्टर सम टाइम जिससे की आपका क्या होता है उसका जो माइक्रो स्ट्रक्च और हिस्टील का वह परिवर्थित हो जाए उसके बाद क्या करेंगे उसकी कुरेंगe क्वेंचिंग या फिर पूलिंग करेंगे कवि'd कुलिंग की जाएगी इसे के लोग के क्वेंचिंग मीडिया कहते हैं क्वेंचिंग प्रक्रिया के लिए अलग अलग जो मीडिया है इस्तेमाल की जाती है उसे हम लोग क्या कहते हैं क्वेंचिंग मीडिया कहते हैं अब देखिए फ्रेंड्स हार्डेनिंग की प्रक्रिया में होता क्या है जब हम लोग धा वाली तिल की प्योकर की जाती है तुवह मार्टेन साइट में परिवर्ति यह आपते हैं कि मार्टेन साइट क्या होता है また बहुत ही हाड और ब्रिटल सनरचना अपने काट। क्क्राइब होती है कि यह किरेंफर ही मेroffenOS में हम धातु को जब गरम करते हैं तो उसका इफेक्ट भी अलग-अलग होता है देखिए जैसे अगर क्वेंचिंग मीडिया आगर आपका वाटर है तो इस्ट्रक्चर जो बनेगा वह मार्टेन साइड बनेगा उसकी अल्टिमेस ट्रेंसाइल स्ट्रेंज सतरह सो पचास रहेगी पर्सेंटेज एलोंगेशन बहुत कम होगा पर्सेंटेज रिजक्षन इन एरिया भी बहुत कम होगा और राक्वेल हार्डनेश जोगा उसका पैसेट हो जाएगा अगर ओयल में क्वेंचिंग की जाती है तो बेरी फाइन पियर लाइट क्या होगा कोर स्पियर लाइट होगा टेंसाइल इस्ट्रेंश इतना हो जाएगे इल्ड इस्ट्रेंश पर्सेंटेज एलोंगेशन पर्सेंटेज रिडॉक्षन और यह आपका राक्वेल हार्डनेस नमबर है तो देखिए सबसे ज्यादा जो हार्डनेस और बिटलनेस का पुर्ण क्राप्त होता है वह आपका वाटर कृश्रिटल रहा है ठीक है तो कि दॉट्स तोफ्स ना है तो जो में सâtरेजिक में फ만 है तो इसे इस kilogram कर दोस्तों के जात अश्याद स्यर करां और आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो